महिलाओं को हर महीने एक निश्चित मेंस्ट्रुअल साइकिल से गुजरना पड़ता है। इस दौरान महिलाओं के शरीर में तेज़ी से हार्मोनल बदलाव होते हैं। ये बदलाव उनके लिए कई अन्य समस्या का कारण बन सकती हैं। सफ़ेद स्राव यानी कि वाइट डिस्चार्ज, जिसे ल्यूकोरिया भी कहा जाता है, महिलाओं में एक सामान्य समस्या मानी जाती है। ये हल्का या गाढ़ा सफ़ेद रंग का डिस्चार्ज हो सकता है, जो अक्सर मासिक चक्र यानी कि पीरियड से पहले या बाद में देखा जाता है। हालांकि सामान्य वाइट डिस्चार्ज शरीर की सफाई प्रक्रिया का हिस्सा होता है, लेकिन जब ये ज़्यादा मात्रा में हो, साथ में खुजली, जलन या तेज़ दुर्गंध हो, तो ये चिंता का कारण बन सकता है। ऐसे में चलिए आज के वीडियो में जानते हैं कि क्या मेथी दाने से वाइट डिस्चार्ज की समस्या को दूर किया जा सकता है। नमस्कार, मैं हूं आप सभी के साथ कृतिका। वाइट डिस्चार्ज के अधिक होने का एक कारण हार्मोनल असंतुलन हो सकता है। मेथी के बीज में फाइटोएस्ट्रोजन नामक यौगिक होते हैं जो हार्मोनल संतुलन को बनाए रखने में मदद कर सकते हैं। ये महिला रिप्रोडक्शन प्रणाली में सहायक होते हैं और अत्यधिक वाइट डिस्चार्ज को कम करते हैं। मेथी के बीज में एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं जो बैक्टीरिया और संक्रमण के कारण होने वाले वाइट डिस्चार्ज को कम करने में मदद कर सकते हैं। मेथी का नियमित सेवन करने से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होती है, जिससे शरीर संक्रमणों से लड़ने के लिए मजबूत बनता है। ये संक्रमण के कारण होने वाले वाइट डिस्चार्ज को कम करने में सहायक हो सकता है। वहीं पाचन तंत्र की समस्या भी वाइट डिस्चार्ज को प्रभावित कर सकती है। मेथी के बीज पाचन को सुधारते हैं और शरीर से हानिकारक पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करते हैं, जिससे वाइट डिस्चार्ज की समस्या कम होती है। अब जानते हैं कि आखिर वाइट डिस्चार्ज में मेथी के बीज का सेवन जो है आपको किस प्रकार करना चाहिए। मेथी के बीज का पानी वाइट डिस्चार्ज को कम करने का एक सरल और प्रभावी उपाय है। इसके लिए एक चम्मच मेथी दाने के एक चम्मच को एक गिलास में भिगो दें। अगली सुबह इस पानी को छान लें और खाली पेट पिएं। आप एक कप पानी में एक चम्मच मेथी को उबालें। इसके बाद इसे छान कर भी आप इसे दिन में दो बार पी सकते हैं। उम्मीद है आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए नमस्कार।